हेलो गाइस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की Vivo Y27 फोन में आप लोग केमेरा टाइमर को कैसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक Vivo Y27 फोन है और इस फोन में आप लोगों केमेरा टाइमर को लगाना है तो कैसे आप लोग केमेरा टाइमर को लगा सकते हो गाइस अगर आपको जो है केमेरे में टाइमर को लगा के फोटो खीचना है आप लोगों जो है फोन को जो है स्टेंड बे लगा के केमेरा में जो है टाइमर लगाना चाते आप लोग और जब भी आप लोग जो है शटर बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग जो भी टाइमर को सेट करोगे उसी टाइमर के बाद आपका जो फोटो है वो आटोमेटिकली खीच जाएगा तो कैसे जो है आप लोग अपने फोन में टाइमर को लगा सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते है camera timer लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है आपने phone में जो camera है इसको open कर लिजिए open करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे options देखने को मिलेंगे उपर में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे options है फ्लास्लाइट का HDR का तो यहाँ पर आप लोग ऊप्शन देखने को मिलेगा का इस settings का देख सकते हैं तो इस settings के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो second वाला option है यहाँ पर off लिखा हुआ है और यहाँ पर back side में देख सकते 3 seconds, 5 seconds, 10 seconds यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है तो इसको इस टाइमर बोलते हैं आप लोग यहाँ पर से जो है टाइमर को अगर 3 seconds पे click कर देंगे तो जब भी आप लोग इस certain button पे click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं 3 seconds बाद आपका photo जो है वो automatically खिच जाएग तो यहाँ पर 5 seconds का भी option है और 10 seconds का भी option है तो यहाँ पर से आप लोग टाइमर को लगा सकते हो तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने vivo Y27 phone में camera में timer को लगा सकते हो गाईस तो कैसा लगा आप लोगों को यह वीडियो अगर वीडियो पसन आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलता है कर लग नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई